दोस्तों स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में।
में
दोस्तों चलिए बिहार के टॉप बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं।
हैं।
वीडियो शुरू करने से पहले आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं और साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दे।
आज की सबसे पहली खबर, रसोई में फिर लगी महंगाई की आग। पांच राज्यों के ग्यारह शहरों में गैस सिलेंडर के दाम एक हजार पार। पटना वालों को देने होंगे सबसे ज्यादा एक हजार अड़तालीस रुपये। जी हाँ, पांच राज्यों के चुनाव खत्म होने के बाद अब महंगाई बढ़ना शुरू हो गई है।
रुपये
तेल कंपनियों ने घरेलू गैस सिलेंडर की कीमत में भी पचास रुपये का इजाफा किया है। इससे बिहार, मध्य प्रदेश, झारखंड, उत्तर प्रदेश और छत्तीसगढ़ में चौदह दशमलव दो किलो का बिना सब्सिडी वाला सिलेंडर एक हजार रुपये से ऊपर निकल गया है।
है। है।
आपको बता दें कि पटना में यह एक हजार अड़तालीस रुपए का मिल रहा है। दिल्ली की बात करें तो यहाँ अब चौदह दशमलव दो किलो का बिना सब्सिडी वाला सिलेंडर नौ सौ उनचास दशमलव पचास रुपए में मिलेगा। यानी आपको बता दें कि पांचों राज्यों में से बिहार को सबसे ज्यादा कीमत देनी पड़ रही है। बड़ी खबर, बिहार एनडीए से मुकेश सहनी आउट, छलका दर्द। सन ऑफ मल्लाह ने कहा, लालू जी की बात नहीं मानकर बहुत बड़ी गलती की। जी हाँ, वीआईपी सुप्रीमो और बिहार सरकार के मंत्री मुकेश सहनी ने मंगलवार को यह स्वीकार कर लिया कि अब उन्हें एनडीए से बाहर का रास्ता दिखा दिया गया है। सोशल मीडिया पर लाइव आकर उन्होंने दर्द को बयां किया है। सहनी ने साफ कहा कि हमारी ताकत बढ़ रही थी, इसीलिए सहयोगी दलों को बर्दाश्त नहीं हुआ। हमारी ताकत को देखते हुए सहयोगी दलों ने हमसे ही ग्यारह सीट पर समझौता किया था। उन्हें लगा कि इसकी और ताकत बढ़ेगी तो आने वाले समय में इक्यावन और सौ सीटों पर भी समझौता करना पड़ सकता है। ऐसे में वह हमसे लड़ाई लड़ रहे हैं। साथ ही उन्होंने कहा कि मुझे अफसोस हो रहा है कि उस दिन यदि लालू जी की बात मान लेते तो यह दिन नहीं देखना पड़ता। आरजेडी की तरफ से चार चार मंत्री और डिप्टी सीएम बनाने का ऑफर था, हमने इसे ठुकरा दिया।
दिया।
बारह राज्यपाल कोटे से छह एमएलसी बनना था, मुझे मिलना था, उसे भी मैंने ठुकरा दिया। हमने एनडीए पर भरोसा जताया, हमने मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पर भरोसा जताया, लेकिन आज क्या हो रहा है यह सब आपके सामने है। बड़ी खबर, बिहार दिवस पर नीतीश कुमार ने की अमन चैन की अपील, बोले बरसात के पहले राजगीर व गया में पहुंचेगा गंगा जल। जी हाँ, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कहा कि राज्य में अब सभी तबकों के लिए सरकार काम कर रही है। बिहार दिवस के अवसर पर गांधी मैदान में मुख्य समारोह को संबोधित करते हुए मुख्यमंत्री ने कहा कि जल जीवन हरियाली के तहत गंगा नदी के जल को चार महीने के लिए गया, बोध गया, नवादा और राजगीर पहुंचाए जाने की योजना है। बरसात के पहले इसे जमीन पर उतारने की कोशिश की जा रही है। मानसून के समय चार महीने गंगा नदी का जल इन शहरों में ले जाया जाएगा और आम लोगों को बारह महीने जल उपलब्ध कराया जाएगा। समारोह में इस साल के इंटर परीक्षा के टॉपर छात्र छात्राओं को मुख्यमंत्री ने सम्मानित किया। इसके पहले उप मुख्यमंत्री तारकिशोर प्रसाद, शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी ने भी समारोह को संबोधित किया।
अगली बड़ी खबर, पटना के महावीर हार्ट हॉस्पिटल में अब गरीब करवा सकेंगे हार्ट सर्जरी, मिलेगा आयुष्मान भारत की योजना का लाभ। जी हाँ, पटना के सिविल सर्जन डॉक्टर विभा सिंह ने बिहार दिवस के मौके पर महावीर हार्ट हॉस्पिटल में हार्ट सर्जरी के मरीजों को भी आयुष्मान भारत योजना का लाभ देने की घोषणा की है। Civil surgeon doctor Vibha Singh ने कहा कि आयुष्मान भारत कार्यक्रम का शुभारंभ तेईस सितंबर दो हज़ार अठारह को हुआ था। यह विश्व की सबसे बड़ी स्वास्थ्य बीमा योजना कार्यक्रम है। उन्होंने कहा कि पटना ज़िले में कुल तीन लाख बाईस हज़ार छियासी लोगों को आयुष्मान कार्ड प्रदान सरकारी एवं निजी सूचीबद्ध अस्पतालों में उनसठ हज़ार छह सौ पंचानवे लोगों का चिकित्सा किया गया है। अब तक पैंतीस सरकारी एवं इकहत्तर निजी अस्पतालों को सूचीबद्ध किया गया है। बिहार दिवस के मौके पर कल पूर्व से सूचीबद्ध निजी अस्पताल महावीर वात्सल्य अस्पताल को सिटी में चिकित्सा करने की अनुमति प्रदान की गई।
है।
उन्होंने कहा कि आप सभी से अनुरोध है कि आयुष्मान के प्रचार प्रसार में अपने स्तर से विशेष बल।
दे।
डॉक्टर विभा कुमारी ने कहा कि आज हम विकसित बिहार में रह रहे हैं, इसमें आप सभी की महत्वपूर्ण भूमिका है। आज के इस आयोजन में अस्पताल के सारे चिकित्सक चिकित्सा कर्मी एवं आयुष्मान भारत के समस्त टीम को मेरी तरफ़ से हार्दिक शुभकामनाएँ। बड़ी खबर, बिहार में वायु प्रदूषण जानलेवा, दिल्ली के बाद बिहार के शहरों में सबसे ज़्यादा प्रदूषण। जी हाँ, बिहार में प्रदूषण की मात्रा लगातार बढ़ती जा रही है। बिहार में वायु प्रदूषण की स्थिति कितनी ज़्यादा खराब है, इसका अंदाज़ा इससे भी लगाया जा सकता है कि सबसे ज़्यादा प्रदूषण वाले टॉप दस शहरों में छह शहर बिहार के हैं, जबकि चार शहर एनसीआर के शहरों के हैं।
हैं।
सिवान और मुंगेर पहले और दूसरे नंबर पर है, जबकि गाजियाबाद तीसरे और दिल्ली पाँचवें स्थान पर है। राजधानी दिल्ली और एनसीआर क्षेत्र के बाद बिहार में सबसे ज़्यादा तेज़ी से प्रदूषण बढ़ रहा है। बड़ी खबर, अप्रैल से शुरू होगा दुनिया के सबसे ऊँचे रामायण मंदिर का निर्माण। सबसे बड़े शिवलिंग की अगले साल होगी स्थापना। जी हाँ, बिहार के पूर्वी चंपारण ज़िले के केतवलिया में विश्व के सबसे ऊँचे यानी कि 270 फीट विराट रामायण मंदिर का निर्माण कार्य अप्रैल 2022 में शुरू हो जाएगा।
ना।
निर्माण कार्य के लिए ज़रूरी ज़मीन का इंतज़ाम हो गया है। प्रस्तावित मंदिर के लिए लगभग 125 एकड़ ज़मीन की आवश्यकता है। इसमें से अब तक 100 एकड़ ज़मीन मंदिर को मिल चुकी है।
है।
मंदिर निर्माण में गंगा जमुनी सहयोग संस्कृति भी इसकी झलक देखने को मिल रही है। इस कड़ी में बीते बुधवार को केतवलिया के जमींदार इस्तायक मोहम्मद खान ने तेईस कट्टा यानी कि इकहत्तर डिसमिल का प्लॉट मंदिर निर्माण के लिए दान में दे दिया। इसके पहले भी इनके परिवार की तरफ़ से मंदिर के लिए ज़रूरी ज़मीन की व्यवस्था में सहयोग दिया गया है। बड़ी खबर, इस हफ़्ते निपटा ले अपने बैंक से जुड़े काम। महीने के आखिरी हफ़्ते में हड़ताल के कारण चार दिन रहेंगे बंद। जी अट्ठाईस उनतीस मार्च की औद्योगिक हड़ताल में बैंक यूनियंस के शामिल होने से 26 से उनतीस मार्च तक लगातार चार दिन बैंक बंद रहेंगे। सोमवार को इसकी जानकारी देते हुए all India bank officers association के संयुक्त सचिव डीएन त्रिवेदी ने दी है। उन्होंने बताया कि बैंकिंग उद्योग के दो प्रमुख संगठनों एआईबीडी और एआईबीओ की ओर बीपी द्वारा हड़ताल का आह्वान करने से स्टेट बैंक के अलावा सभी व्यावसायिक बैंक और ग्रामीण बैंक के अधिकारी और कर्मचारी हड़ताल पर रहेंगे। 26 मार्च को चौथे शनिवार और 27 को रविवार होने के कारण बैंक अवकाश है और इसके साथ ही 28 के हड़ताल के कारण बैंक लगातार चार दिन बंद रहेंगे।
बड़ी खबर, केंद्रीय विश्वविद्यालयों में नामांकन के लिए एनटीए लेगी परीक्षा, यूजीसी ने जारी किया अधिसूचना। जी हाँ, देश के केंद्रीय विश्वविद्यालयों में स्नातक कोर्स में नामांकन के लिए संयुक्त प्रवेश परीक्षा होगी। विश्वविद्यालय अनुदान आयोग ने परीक्षा के लिए अधिसूचना जारी कर दी है। यूजीसी ने घोषणा कर दी है कि सभी केंद्रीय विश्वविद्यालयों में आगामी शैक्षणिक वर्ष यानी दो हज़ार बाईस तेईस में सभी स्नातक पाठ्यक्रमों में प्रवेश परीक्षा के आधार पर नामांकन लिया जाएगा। इस साल से किसी भी केंद्रीय विश्वविद्यालय में स्नातक प्रवेश के लिए बारहवीं के अंकों को नहीं जोड़ा जाएगा। प्रवेश परीक्षा के अंकों के आधार पर ही नामांकन होगा। बड़ी खबर, लालू यादव की तबीयत बिगड़ी, मेडिकल बोर्ड की जांच के बाद रांची के रिम्स से दिल्ली के एम्स शिफ्ट किए गया।
जय।
बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री और राजद अध्यक्ष लालू प्रसाद यादव की तबीयत मंगलवार को बिगड़ने के बाद दिल्ली के अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान में शिफ्ट करा दिया गया। चारा घोटाले में सजा के बाद लालू का इलाज रांची के राजेंद्र आयुर्विज्ञान संस्थान में चल रहा था। उनकी तबीयत बिगड़ने पर मेडिकल बोर्ड ने जांच की और चार्टर्ड प्लेन से लालू को रिम्स से एम्स में शिफ्ट कर दिया गया। आपको बता दें कि लालू प्रसाद यादव के किडनी की स्थिति लगातार बिगड़ती रही है, जिसके कारण ही उन्हें एम्स शिफ्ट कर दिया गया है। बड़ी खबर, बिहार में अब बिजली इंजीनियर करेंगे सोलर स्ट्रीट की निगरानी। हर पंचायत के एक वार्ड में लगाए जाएंगे 20 वार्ड के 10 एलईडी लाइट। जी हाँ, सरकार के सात निश्चय दो के तहत मुख्यमंत्री ग्रामीण सोलर स्ट्रीट लाइट योजना के तहत बिहार के गांव में लगने वाले सोलर स्ट्रीट लाइट की निगरानी बिजली इंजीनियर करेंगे। बिजली कंपनी ने इस बाबत इंजीनियरों की तैनाती की है। कंपनी ने हर एक जिला के लिए सहायक अभियंता तो प्रखंड स्तर पर कनीय अभियंताओं की तैनाती की है। जानकारी के अनुसार आने वाले अप्रैल महीने से सोलर स्ट्रीट लाइट लगाने का काम शुरू हो जाएगा। इसको लेकर ब्रेडा के स्तर पर एजेंसी चयन की प्रक्रिया लगभग पूरी कर ली गई है। राज्य सरकार की प्राथमिकता वाली इस योजना के लिए बिजली कंपनी के इंजीनियरों को मॉनिटरिंग की जिम्मेदारी सौंपी गई है। बिहार दिवस पर ट्रैफिक पुलिस की अनूठी पहल, बिना हेलमेट बाइक चलाने वालों पर पहले काटा फाइन, फिर फ्री में दिया गया हेलमेट। जी हाँ, बिहार दिवस के मौके पर नालंदा जिले के ट्रैफिक पुलिस ने अनोखी पहल कर लोगों से यातायात नियमों का पालन करने की अपील की। मंगलवार को जो भी बाइक सवार बिना हेलमेट के पकड़े गए उन्हें फाइन के बाद मुफ्त में हेलमेट दिया गया। यातायात थाना अध्यक्ष संदीप कुमार ने बताया कि 110वें बिहार दिवस के मौके पर अल मीर वेलफेयर फाउंडेशन के सहयोग से बिना हेलमेट पहने बाइक चलाने वाले सवारों से फाइन के बाद एक एक हेलमेट दिया गया। साथ ही उन्हें ट्रैफिक नियमों का पालन करने के बाद भी बताई गई। बड़ी खबर, दरभंगा एम्स से पहले होगा डीएमसीएच का विस्तार और विकास, पाँच अरब खर्च करेगी बिहार सरकार। जी हाँ, दरभंगा एम्स से पहले डीएमसीएच का विस्तार और विकास होगा। उत्तर बिहार के सबसे बड़े चिकित्सा संस्थान डीएमसीएच के विकास का ब्लूप्रिंट तैयार हो गया है। जल्दी अस्पताल के दिन बहोरेंगे। इसको लेकर विभाग की ओर से बजटीय प्रावधान किया गया है। स्वास्थ्य विभाग की ओर से डीएमसीएच के विस्तारीकरण एवं पुनर्विकास को लेकर पाँच दशमलव उनहत्तर अरब रुपए की राशि आवंटित की गई है। इस संबंध में स्वास्थ्य विभाग के संयुक्त सचिव राम ईश्वर ने महालेखाकार पटना को पत्र जारी किया है।
बड़ी खबर, बिहार में होली खत्म होते ही तत्काल टिकट के लिए शुरू हुई मारामारी, रात भर रिजर्वेशन काउंटर पर सो रहे हैं लोग। जहां बिहार में होली पर्व खत्म होने के बाद लोग अपने काम पर लौटना शुरू कर दिया है। पर्व खत्म होने के तीन दिन बाद भी ट्रेनों में टिकट के लिए महामारी शुरू हो गई है। तत्काल टिकट के लिए प्रतिदिन यात्री आपस में भिड़ रहे हैं, जिससे स्टेशन परिसर में अफरा तफरी का माहौल कायम हो जा रहा है। वहीं आरपीएफ को सुरक्षा व्यवस्था को लेकर परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। तत्काल टिकट के एक घंटे पहले ही आरपीएफ यात्रियों को लाइन में खड़ा कर टिकट दिलवा रही है, लेकिन कई बार आरपीएफ के जवानों के रहने के बाद भी यात्री आपस में भिड़ जा रहे हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि दिल्ली, बॉम्बे, चेन्नई, बेंगलोर समेत कई राज्यों को जाने वाले सभी ट्रेनों में उनतीस मार्च तक एक भी सीट नहीं है। कई ट्रेनों में तो नो रूम दिखा रहा है, जिससे यात्रियों को काफी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। वहीं कई यात्रियों ने बताया कि जनरल बोगी में ही सफर करना पड़ेगा। जो टिकट की स्थिति है उससे ऐसा लग रहा है कि पंद्रह दिन बाद ही टिकट मिलेगा। बड़ी खबर, मंत्री श्रवण कुमार बोले, बिहार में सबसे बड़ी समस्या बेरोजगारी है, विशेष राज्य का दर्जा मिलेगा तभी रोजगार के अवसर मिलेंगे। जी हाँ, बिहार के ग्रामीण विकास मंत्री श्रवण कुमार ने भी माना कि बिहार में सबसे बड़ी समस्या बेरोजगारी की है। उन्होंने कहा कि जब बिहार को विशेष राज्य का दर्जा मिलेगा तब रोजगार के अवसर मिलेंगे। वहीं जहरीली शराब पर कहा कि जब कोई जहर पीने को तैयार है तो उसमें हम लोग क्या कर सकते हैं। लोगों को यह बताया जा रहा है कि शराब पीना स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है, जो चाहे जहरीले हो या ना हो शराब नहीं पीना चाहिए। मंत्री श्रवण कुमार ने लोगों से अपील किया कि बुराई से दूर रहे और अच्छाई को अपनाए। और अंत की बड़ी खबर, पटना हाईकोर्ट ने बिहार बोर्ड को दिया हलफनामा दायर करने का निर्देश, गलत उत्तर का विकल्प देने का है मामला। जी हां, पटना हाईकोर्ट ने सीनियर सेकेंडरी एलिजिबिलिटी टेस्ट में बिहार विद्यालय परीक्षा समिति द्वारा गलत उत्तर का विकल्प के रूप में देने के मामले पर सुनवाई करते हुए बिहार विद्यालय परीक्षा समिति को हलफनामा दायर करने का निर्देश दिया है। कोर्ट ने बिहार परीक्षा समिति को स्पष्ट किया है कि सीनियर सेकेंडरी शिक्षक की कोई भी अंतरिम नियुक्ति इस मामले में कोर्ट के निर्णय पर निर्भर करेगी। आपको बता दें कि याचिकाकर्ता अधिवक्ता रितिका रानी ने कोर्ट को बताया कि इक्कीस सितंबर 2020 को बिहार विद्यालय परीक्षा समिति द्वारा लिए गए सीनियर सेकेंडरी एलिजिबिलिटी टेस्ट में समिति द्वारा कंप्यूटर साइंस की परीक्षा में प्रश्न संख्या चार, पचास, उनसठ, पचासी, उन्यासी के उत्तरों के गलत विकल्प दिए गए थे। आज के लिए आपका सवाल बताए कि मुकेश सहनी एनडीए में रहेंगे या आरजेडी के साथ गठबंधन करेंगे, इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।